आप सुनेंगे न्यूज में के दो जगे पर ट्रेने आपस में टकरा जाएंगे पटडी से उतर जाएंगी अपने इडिया में भी सुनेंगे रिकॉंड तोड़ोगा जो बहुत भ्यानक तीन ट्रेनों का आपस में टकरा जाना ये बहुत रेर घटना है इस तरह के हाथ से भ् परवरी के बाद फिर पड़ी प्रॉब्लम्स हा रही है लेकिन परमिश्वर अपने लोगों का फेवर करेगा इश्वमसी के नाम में अपने और उसमें ये बड़ा हादसा हुआ इतना बड़ा नुक्सान हुआ है कि तीस से अधिक लोगों की मौत की खबर अभी अभी तका र है कि ये तीस से अधिक लोग अभी दोहजार के नोट में लेकिन कुछ ऐसा समय आएगा करंसी चेंज हो जाएगी लेकिन परमिश्वर आपके उपर तयां करेगा इश्वमसी के नाम में अंद लेंगे पुरी दुनिया के लोग तो सब को गॉड ब्लेस यू प्रभू के ना प्रभू ने दिये वो मैं दिखा रहा हूं आप उस चैनल को भी लाइक सब्सक्राइब करें मैं आपसे विंति करता हूं दूआ करता हूं कि आप मुझे सपोर्ट करेंगे आपके सपोर्ट करने से मैं अपने घर को चलाता हूं और अपने जीवन में खुशिया व्यक्त करत आता हूं तो प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब और जाके वीडियो देखें आमेन लोगों का फेवर करेगा और आम देखेंगे 2023 तक आपके घराने आपके लोग जो आज क्रिस्मिस पर बैठें आप देखेंगे और परमिश्वर आपके कानों में बार बार कईगा याद कर आपके पास एक संदिस लेकर आउं और बहुत से लोगे जो नय लोगे उनको बहुत जरूरी हो कि सुनना चाहिए इस बात को क्योंकि सुनने में और सुनाने में अंतर होता है उसी प्रकार जिसे आज परमिश्वर की हर एक वचन को जो सुनता है वो आज उस वचन पर चलता भी है मेरे भाई बेनो जो moral of the story जो प्रभु की एक हमारे लिए शान्ति का प्रतिक पवितर आत्मा जो हमारे लिए रखा गया हम उसे कैसे महसूस करें और कैसे उसके अंदर इंवाल होएं और कैसे वचन पर चलें इन सब चीजों के लिए परमिश्वर ने हमारे एक ही है रिजन वो है परमिश्वर की बड़ाई और परमिश्वर के जन पवितरात्मा को जाने है तो जो भविश्यवानिया होती है जो प्रोफिट जी करते हैं वो क्यों कर पाते हैं और क्यों उस चीज़ पर हमें अमल करना चाहिए सबसे पहले जब हम पवितरात्मा के सं तो पवित्रा आत्मा हमें हमारे अंदर महसूस करा देता है। उसी प्रकार जब प्रोफिट भविश्वानिया करते हैं। जब उनके अंदर ये गौड ने ये चीज रखी है। प्रभु येश्व ने पवित्रात्मा ने उनके अंदर ये अभास करा है कि जब वो किसी के बारे में बताते हैं तो उन्हें वो चीज महसूस होती है। हमारे भीतर हैं, हम मानते हैं, इसलिए आज हमारी चीजों को प्रभु समझता है, हम प्रभु को मानते नहीं, प्रभु को जीवित मानते हैं, क्योंकि परमिश्वर की वचन के अनुसार, जब पवित्रा आत्मा हमें बोलना चाहेगी, तो किसके द्वारा बोलना चाहेगी, वो हमारे लिए किसी ऐसे मनुष्य के हिर्दे में आके बोलेगी जो परमिश्वर को मानता है वो हमारे लिए हमारे बुजुर्गों के हमारे बच्चों के मूपे आके बोलेगी जो पवित्रा आत्मा है जिसने पाप छोड़ दिया जिसने पाप की संगती छोड़ दिए, जिसने बुराईयां छोड़ दिए, जिसने कुकर्म छोड़ दिए, जिसने परमिश्वर की सेवा को अपना जीवन मना लिया, क्योंकि परमिश्वर उन्नी से बात करते हैं, जो परमिश्वर के नियम और अनुसासन पे चलते हैं, जो प वैसे ही परमेश्वर को भी हर एक बुराईयों के रंग दिखते हैं, जो हमारे अंदर होते हैं, हमारे कुकर्म उन्हें दिखते हैं, हमारी गंदी सोच उन्हें नजर आती है, परंतु हमें मानना है और यह जानना है कि हम पवित्रिता से कैसे चलें, और प्रफिट जी और जो भी आज हमारे वचनों में लिखा है परमेश्वर के नाम से, उन सब पर हमें अमल करना पड़ेगा, तब ही हम बचाए जाएंगे, छोड़ाए जाएंगे और शुरक्सित होंगे, तो इन बातों को माने मेरे भाई बेनों, और प्रभु की महिमा में जुड़े रहें, आपक प्रभु से प्रातना कर रहे हैं, वो प्रातना है, पूरी हो जाए, मेरा विश्वास है, और आप सब के लिए में दुआए करता हूँ, जो लोग आज मुझे, आज मेरे यूटूब चेनल को सपोर्ट कर रहे हैं, मैं उन सब के लिए दुआए करता हूँ, कि परमेश्वर उन्हें चार गुना आशिच दे, उनके मांगने से पहले और उनके सोचने से पहले परमेशर उनके लिए करें, तो सब को जे मसी की, गौड ब्लेस यू, ऐसे वीडियो को सपोर्ट करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और अपना प्रेम प्रभु की द्वारा हमारे ल